हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Adarsh Gopawat. स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर होने वाला है Adr सब्जेक्ट के ही एक टॉपिक के ऊपर, जो टॉपिक है मध्यस्थम कार्यवाहियों के संचालन संबंधी नियम। यानी कि मध्यस्थम की जो कार्यवाही होती है, मध्यस्थम की जो कार्यवाही है उसका संचालन कैसे किया जाता है, उसके संचालन के क्या-क्या नियम है। अब तक हम मध्यस्थम के बारे में पढ़ चुके हैं, मध्यस्थम किसे कहते हैं, मध्यस्थम क्या होता है, मध्यस्थम को कैसे चुना जाता है, उसकी मध्यस्थम की सारी हिस्ट्री के बारे में हम पढ़ चुके हैं। ये फोर्थ या फिफ्थ लेक्चर होने वाला है। अगर आपने अभी तक वो लेक्चर नहीं देखे तो यहाँ आई बटन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा पूरी प्लेलिस्ट का, वहां जाकर के आप सीरियल वाइज सारे वीडियोस को देख सकते हैं ताकि आपको ये वीडियो और आगे आने वाली वीडियो अच्छे से समझ में आए। अब आ जाते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। आज का टॉपिक है मध्यस्थम कार्यवाहियों के संचालन संबंधी नियम। यानी कि मध्यस्थम की जो कार्रवाई होगी उसके, उस कार्रवाई को करने की क्या-क्या नियम है, उस कार्रवाई को कैसे, किस प्रोसेस से, किस प्रकार से उसका संचालन किया जाता है, ये हम देखने वाले हैं। तो मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम 1996, मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम 1996 की Dhara 18 से लगाकर के धारा 27 तक, इन 10 धाराओं में जो है मध्यस्थम संचालन संबंधी सारे नियमों को बताया गया है कि मध्यस्थम का संचालन कैसे होगा। इसे आसान भाषा में बताऊं तो कि मध्यस्थम जो उन दोनों पार्टीज के बीच की विवाद को सॉल्व जो करता है वो मध्यस्थम है। वो मध्यस्थम किस प्रोसेस से गुजरेगा, किस प्रोसेस से उनके बीच के विवादों को सुनेगा और उनका निर्णय करेगा। यानी कि वो जो विवाद है वो किस स्थान पर सुना जाएगा, किस भाषा में उनके विवादों को सुना जाएगा, उनकी सुनवाई किस प्रकार से होगी, उनके नियम क्या-क्या होंगे, इन सारी चीजों को इन 10 धाराओं में बताया गया है। जब आप इसको बुक में पढ़ने जाओगे तो कम से कम ही आपको 10 से 15 पेज के बीच में आपको ये एक टॉपिक मिलेगा। ये वाला एक टॉपिक मध्यस्थम संचलन के नियम जो है कम से कम 10 से 15 पेज में आपको मिलेगा। मैं उन्हीं को अच्छे से आपको शॉर्ट में समझाने की ट्राई करूंगा। आपको कैसा लगता है ये मुझे कमेंट करके बताइएगा। अब बात करें धारा 18 से धारा 27 के बारे में, तो इन सारी धाराओं को मैंने एक एक करके अलग-अलग लिख दिया और किस धारा में क्या-क्या बताया गया है ये मैं आपको उसका पॉइंट भी बना दिया गया है ताकि आपको एग्जाम में इस पॉइंट के बना करके पॉइंट के बाद अगर आप इसका एक्सप्लेनेशन लिखेंगे तो एग्जामिनर को भी अच्छा लगेगा और आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। तो इनको हम पढ़ना शुरू करते हैं। अब मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम की धारा 18 में, धारा 18 में पक्ष प्रस्तुत करने के अवसर के बारे में बताया गया है। धारा 18 में यह बताया गया है कि जो पक्षकार हैं, दोनों पक्षकार, वो दोनों पक्षकारों को समान रूप से अपना अपना पक्ष प्रस्तुत करने का, अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताने का अवसर दिया जाएगा मध्यस्थम द्वारा। मध्यस्थम किसी केवल एक पक्षकार को सुन करके निर्णय नहीं दे सकता, दोनों पक्षकारों को अपना अपना पक्ष प्रस्तुत करने का समान अवसर दिया जाएगा। और मध्यस्थम से, मध्यस्थम यानी कि जो उन दोनों पार्टीज के बीच के विवादों को सुन रहा है, उसे मध्यस्थम को जो है ये अपेक्षा की जाएगी कि वो स्वतंत्र रूप से काम करे, निष्पक्ष होकर के काम करे और किसी कदाचार का दोषी न बने, यानी कि किसी प्रकार के मिसकंडक्ट का दोषी वो मध्यस्थम न बने। दोनों को समान रूप से सुने एवं निष्पक्ष होकर के, स्वतंत्र होकर के अपना निर्णय दे, किसी के तरफ बायस्ड होकर के अपना निर्णय न दे। ये बात कहा मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम की Dhara 18 में लिखी गई है। मध्यस्थम की कार्रवाई में पहला पॉइंट ये होगा कि पक्ष प्रस्तुत करने का समान अवसर दिया जाए और निष्पक्ष होकर के निर्णय किया जाए। अब इसी अधिनियम की Dhara 19 में नियमों की अवधारणा के बारे में बताया गया। नियमों की अवधारणा से तात्पर्य है, नियमों की अवधारणा से मतलब है कि कार्रवाई का जो संचालन की जो प्रक्रिया है वो कैसी होगी, किस प्रोसेस से उनके नियम, यानी कि वो जो वाद चल रहा है उस वाद के किस नियम के अनुसार उस वाद को सुना जाएगा, उस वाद के अंतर्गत क्या आईपीसी, सीआरपीसी और ये सारी चीजें लागू होगी या नहीं लागू होगी, उनके क्या नियम होंगे, वो उनके बारे में बताया गया। इसको एक्सप्लेन करूं तो कार्रवाई संचालन की जो प्रक्रिया है वो सुनिश्चित करने का अधिकार जो है वो पक्षकारों को होगा, यानी कि जो दोनों पार्टीज है वो ही कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से पहले ही सेलेक्ट कर लेगी कि इस प्रोसेस से हमारा जो है, हमारे बीच में अगर भविष्य में कभी विवाद हुआ तो इस प्रोसेस से हमारा विवाद जो है सुलटारा किया जाएगा, इस व्यक्ति द्वारा सुलटारा किया जाएगा, वो व्यक्ति होगा मध्यस्थ। अब जो अगर उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम, पक्षकारों ने, दोनों पक्षकारों ने कॉन्ट्रैक्ट करते टाइम अगर उस प्रोसेस को मेंशन नहीं किया, उस प्रोसेस के बारे में नहीं बताया गया कि लिखित कार्रवाई होगी, मौखिक कार्रवाई होगी, या ऐसा कोई भी जो भी नियम है वो उसने अगर कॉन्ट्रैक्ट के टाइम में नहीं बताया, तो मध्यस्थ जो है वो अपनी सूझबूझ के अनुसार जो है ये निर्णय कर सकता है कि उसकी कार्रवाई के अंतर्गत क्या-क्या नियम होंगे और उन दोनों पक्षकारों को उस नियमों के बारे में अवगत करा देगा। अब न्यायालय ने इस पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट निर्णय भी दिया गया है। न्यायालय ने यह कहा है कि जो कार्रवाई है वो कार्रवाई होते समय सिविल प्रक्रिया संहिता और इंडियन एविडेंस एक्ट, ये जो दोनों बुक्स है, सिविल प्रक्रिया संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम, इन दोनों के जो नियम है इन दोनों का लागू होना जरूरी नहीं है। यानी कि जो कार्रवाई मध्यस्थम के माध्यम से हो रही है उस मध्यस्थम की कार्रवाई के अंतर्गत इन दोनों के अंदर जो नियम लिखे गए हैं उन नियमों का पालन होना जरूरी नहीं है। केवल इतना जरूरी है, मेन पॉइंट इस पूरी Dhara 19 का मेन कहना यही है कि जो न्याय है, जो मध्यस्थम जो निर्णय दे वो एक तो निष्पक्ष होकर के दे और निर्णय देते समय उन दोनों पार्टीज के बीच में नैसर्गिक न्याय होना चाहिए, यानी कि नेचुरल जस्टिस हो जाना चाहिए, जो नेचुरल जस्टिस जरूरी है। मध्यस्थम को इसीलिए किया जाता है ताकि प्रोसेस थोड़ी जल्दी हो जाए न्याय की, उन्हें कोर्ट न जाना पड़े और उनके बीच उन्हीं को समझने वाला व्यक्ति जो है वो उनके बीच अगर कोई विवाद उत्पन्न होता है तो उसे सोल्व कर दे। तो Dhara 19 भी यही कहती है कि नियम जो है या तो दोनों पार्टीज मिलकर के बना देगी कि अगर कोई विवाद हुआ तो इस प्रकार से सुलटारा किया जाएगा, और अगर नियम नहीं बनाए हैं तो सीआरपीसी, सॉरी सीपीसी और एविडेंस एक्ट की जो नियम है उन नियमों को मानना भी जरूरी नहीं है, वो केवल नैसर्गिक न्याय के आधार पर यानी कि नेचुरल जस्टिस के आधार पर ही निर्णय दे सकता है। मध्यस्थम जो है दोनों पार्टीज के बीच विवादों का निर्णय नेचुरल जस्टिस के आधार पर भी दे सकता है। ये थी Dhara 19। अब बात करें Dhara 20 के बारे में। Dhara 20 क्या कहती है? Dhara 20 ये कहती है कि मध्यस्थम का स्थान क्या होगा। मध्यस्थम के स्थान के बारे में Dhara 20 में बताया गया। तो मध्यस्थम का स्थान चुनने का सबसे पहला अधिकार जो है वो दोनों पार्टीज को होता है। दोनों पार्टीज जो है मिल करके मध्यस्थम का जो है स्थान नियुक्त करेगी। कौन से स्थान पर हमारी बात को सुनी जाएगी, हमारे बीच अगर कोई विवाद हो जाता है तो उसका सुलटारा किस स्थान पर बैठ करके किया जाएगा, ये मध्यस्थम कहाँ बैठ करके हमारा सुनेगा हमारे विवाद को, ये चीज दोनों पार्टीज पहले ही कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से निश्चित कर लेती है। अगर दोनों पार्टीज कॉन्ट्रैक्ट में इस चीज को, इस स्थान को बताना भूल गई है या कॉन्ट्रैक्ट में इसे मेंशन नहीं किया गया है कि इस जगह पर हमारा जो है विवाद का सुलटारा होगा, तो पावर फिर कहाँ मध्यस्थम के पास आ जाती है। मध्यस्थम जो है वो स्वयं अपने अनुसार, अपने विवेक के अनुसार जो है किसी स्थान का निर्णय कर सकता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो अपनी मनमर्जी कर सकता है। जैसे भारत के दक्षिणी छोर में अगर विवाद उत्पन्न हुआ है और दोनों पार्टी जो है दक्षिणी छोर के रहने वाली है, तो ऐसा नहीं कि मध्यस्थम वहां अभी उस समय घूमने के लिए शिमला की साइड गया हुआ है तो वहां शिमला में जाकर के वो अपना बात सुनने की बात कर दे कि मैं शिमला में बात सुनूँगा, तो ऐसा नहीं कर सकता। मध्यस्थम जो है अपना स्थान चुनने के लिए, अगर दोनों पार्टीज ने स्थान नहीं चुना है कि कहाँ विवाद का निपटारा होगा, मध्यस्थम का स्थान नहीं चुना है, तो मध्यस्थ जो व्यक्ति है वो स्थान चुनेगा। स्थान चुनने के लिए दो चीजों को ध्यान में रखेगा। पहला तो पक्षकारों की सुविधा, दोनों पक्षकार कहाँ है, उन दोनों पक्षकारों के रहने का स्थान कहाँ है या कहाँ वे नियमित रूप से मिलेंगे, उसके आसपास ही वो स्थान को चूज करेगा। दूसरा ये कि उस समय की परिस्थितियां क्या कहती है, उस समय की, उस टाइम की जो परिस्थितियां है वो परिस्थितियां क्या कहती है, उन परिस्थितियों के अनुसार किस स्थान पर जो है निर्णय लेना या किस स्थान पर जो है दोनों पक्षकारों को सुनना उचित रहेगा, इस बात को भी ध्यान में रख करके ही वो स्थान का चयन करेगा। स्थान के चयन के साथ साथ एक बात और आ जाती है कि अगर मध्यस्थम ने स्थान का चयन किया है तो उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वो जो है दोनों पार्टीज को इस बारे में सूचना दे, पहले ही सूचना दे दे कि इस स्थान पर हमारा जो है हम इस बात को सुनने वाले हैं और इस स्थान पर हमारा सारा प्रोसेस होगा। तो इस स्थान की सूचना देने की जिम्मेदारी मध्यस्थम की हो जाती है, वो ही उन दोनों पार्टीज को जो है स्थान के बारे में सूचना देगा।
अब बात करें धारा 21 की, इस अधिनियम की धारा 21 में इस कार्रवाइयों के प्रारंभ के बारे में बताया गया है कि ये जो सारी प्रोसेस है, अगर कोई विवाद उत्पन्न हो जाता है तो विवाद उत्पन्न होने के बाद कार्रवाइयों की प्रोसेस कब मानी जाएगी, कब से माना जाएगा कि ये कार्रवाई इस दिनांक से शुरू हुई है। तो कार्रवाइयों के प्रारंभ उस तिथि से माना जाएगा। इस धारा 21 में बताया गया कि कार्रवाइयों का प्रारंभ उस तिथि से माना जाएगा जिस तिथि पर मध्यस्थ को जो है विवाद की पहली सूचना मिलती है। मध्यस्थ को विवाद की सूचना जिस दिनांक को प्राप्त हो जाएगी, एक एक दो हजार चौबीस को जैसे ही अगर उसके जो है सूचना प्राप्त हुई, किसको, मध्यस्थ को जो है विवाद की सूचना एक एक दो हजार चौबीस को प्राप्त हो गई, तो एक एक दो हजार चौबीस से ही कार्रवाइयों का प्रारंभ मान लिया जाएगा। कार्रवाइयों का प्रारंभ इसी दिनांक से हो जाएगा, उसे लेट नहीं किया जाएगा। ये बात का धारा 21 में कही गई। अब बात करें धारा 22 की, मध्यस्थ एवं सुलह अधिनियम की धारा 22 में क्या कहा गया, तो धारा 22 में भाषा के बारे में बताया गया कि ये जो सारी प्रोसेस होगी, ये सारा जो वाद विवाद होगा, इस वाद विवाद में किस भाषा का प्रयोग किया जाएगा, क्या हिंदी भाषा का प्रयोग किया जाएगा, इंग्लिश का किया जाएगा, कन्नड़ का किया जाएगा, मराठी का किया जाएगा, किस भाषा का प्रयोग किया जाएगा। तो भाषा के चयन के बारे में भी क्या बताया गया है कि भाषा का चयन भी दोनों पार्टीज मिल करके करेगी। दोनों पार्टीज मिल करके कॉन्ट्रैक्ट में ही किसी भाषा को, या तो जिस भाषा में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है वो, या फिर अगर उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट में ही स्पेशल कहीं मेंशन कर दिया है कि इस भाषा में हमारा विवाद सुना जाएगा तो उस भाषा में विवाद सुना जाएगा। लेकिन भाषा ऐसी होगी जो भाषा दोनों पार्टीज भी समझती हो, साथ ही साथ जो मध्यस्थ है वो मध्यस्थ व्यक्ति भी उस भाषा को समझता हो। ये बात न्यायालय ने अपने एक निर्णय में कही है कि अगर मध्यस्थम की कार्रवाइयां होती है तो दोनों पार्टीज ऐसी भाषा को चुनेगी जिस भाषा को मध्यस्थ व्यक्ति भी समझता हो, और अगर दोनों पार्टीज ने भाषा का चयन नहीं किया है कॉन्ट्रैक्ट में तो मध्यस्थ व्यक्ति जो है वो खुद भाषा का चयन करेगा और वो भी ऐसी भाषा का चयन करेगा जो दोनों पार्टीज से समझती हो। इसके साथ ही अगर इस पूरी प्रोसेस के बीच में अगर वो दोनों पार्टीज में से कोई भी एक पार्टीज एविडेंस लेकर के आती है, ऐसा कोई डॉक्यूमेंट लेकर के आती है जो उसके पक्ष को मजबूत बनाता हो, और वो डॉक्यूमेंट जो है वो उस भाषा में नहीं है या ऐसी भाषा में है जिस भाषा को मध्यस्थ व्यक्ति जो है वो नहीं समझता है, तो ऐसी स्थिति में वो पार्टी जो है वो उस डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेट करा करके उस भाषा में ट्रांसलेट करा करके जिस भाषा को मध्यस्थ व्यक्ति समझता है उस भाषा में ट्रांसलेट करा करके उसके बाद उसके पेश करेगी। ये बात भी इसी धारा में कही गई है। किस धारा में? धारा 22 में कही गई है। अब बात करें धारा 23 के बारे में। धारा 23 सबसे लंबी सबसे बड़ी धारा।
इस धारा तेईस में दावे या प्रतिरक्षा के कथन के बारे में बताया गया। दावे या प्रतिरक्षा के कथन से क्या मतलब है? यानी कि दो पार्टीज़ है, हमने बात की थी, इन दोनों पार्टीज़ के बीच अगर कोई विवाद उत्पन्न हो गया तो ये इस मध्यस्थ व्यक्ति के पास जाएगी। ये व्यक्ति एक भी हो सकता है, अनेक भी हो सकते हैं, ये सारी चीजें हम पहले पढ़ चुके हैं। तो ये जो पार्टीज है, इन दोनों पार्टीज के बीच में अगर किसी प्रकार का विवाद होता है और एक पार्टी जो है वो मध्यस्थ के पास अपना दावा लेकर के जाना चाहती है, तो अगर एक पार्टी जो है ये कहकर के जाती है कि मेरे साथ ये गलत हुआ या इस व्यक्ति ने ये चीटिंग करी है, ऐसा कुछ किया है, तो ये व्यक्ति जब इस व्यक्ति के पास जाएगा तो ये दावा लेकर के जाएगा। और इस व्यक्ति के इस व्यक्ति के पास जाने पर जब इस व्यक्ति को बुलाया जाएगा, दूसरे पार्टीज को बुलाया जाएगा, तो वो अपनी प्रतिरक्षा करेगा, अपने बचाव में कुछ चीज पेश करेगा, बचाव में कुछ बातें कहेगा, उसे प्रतिरक्षा कहा जाएगा। यानी कि जो पहले कंप्लेन कर रहा है वो दावा हो जाएगा और जो अपना बचाव कर रहा है वो प्रतिरक्षा हो जाएगी। अब दावा और प्रतिरक्षा जो है, इन दोनों के बारे में भी एक बात कही गई है। क्या बात कही गई है कि जो दावा या प्रतिरक्षा है वो जो टाइम लिमिट फिक्स करी गई है, जो मध्यस्थम के अंतर्गत फिक्स टाइम लिमिट है, उस टाइम लिमिट के अंतर्गत ही पेश होना चाहिए, फर्स्ट तो ये। दूसरा, वो इस तरह से हो कि सामने वाले को समझ में आ जाए, सामने वाले को समझ में आने वाली भाषा में होना चाहिए। और अगर दावा किया गया है तो दावे में ऐसे तथ्यों को, ऐसे डॉक्यूमेंट को साथ में अटैच करके बताया जाए जिससे कि उसका पक्ष मजबूत हो कि भाई इस व्यक्ति ने मेरे साथ ये गलत किया है, उसे प्रूव करने वाले सबूत या ऐसे कोई डॉक्यूमेंट अगर हैं तो उसके दावे के साथ लगा करके पेश किया जाए। और अगर पक्षकार जो है प्रतिरक्षा वाला पक्षकार है, वो अपनी प्रतिरक्षा कर रहा है, तो वो प्रतिरक्षा के साथ में ऐसे डॉक्यूमेंट या ऐसे कोई भी तथ्य लगाएगा जो इस बात को बताते हों कि मैंने ये काम नहीं किया है या मैं इस बात से परहेज करता हूं, मैंने ऐसी कोई गलती नहीं की है। तो वो प्रतिरक्षा के रूप में अपने को सपोर्ट करने वाले डॉक्यूमेंट लगाएगा और दावा अगर जो व्यक्ति कर रहा है वो अपने को सपोर्ट करने वाले, उसे सपोर्ट करने वाले डॉक्यूमेंट को भी इसी के साथ लगाएगा। यही बात इस धारा तेईस में कही गई है। आप इसे पढ़ने जाओगे तो ये बहुत लंबी एक डेढ़ पेज की केवल एक धारा तेईस के बारे में ही बताया गया है। अब बात करें धारा चौबीस की, कि सुनवाई के बारे में। सुनवाई के बारे में इस धारा चौबीस को हम पहले ही अब तक पढ़ चुके हैं। कैसे कि सुनवाई कहाँ होगी तो वो भी बताया, धारा बीस में बता दिया गया है कि मध्यस्थम का स्थान कहाँ होगा, कहाँ सुनवाई होगी, ये पक्षकार निर्धारित करेंगे, ये धारा बीस में हम पढ़ चुके हैं। सुनवाई किस भाषा में होगी तो ये हम धारा बाईस में पढ़ चुके हैं। सुनवाई कब होगी, कब से प्रारंभ होगी, तो धारा इक्कीस में हम पढ़ चुके हैं। अब बचता है कि सुनवाई जो है वो धारा चौबीस में दे रखी है। तो सुनवाई जो है वो की जाएगी तो किसके द्वारा की जाएगी, मध्यस्थ के द्वारा की जाएगी, ये भी हमें पता है।
अब जो मध्यस्थ अधिकरण है वो निर्धारित करेगा कि सुनवाई लिखित में होनी चाहिए या सुनवाई जो है मौखिक होनी चाहिए। ये पावर किसके पास है? मध्यस्थ अधिकरण के पास। मध्यस्थ अधिकरण पे भी मैं पहले वीडियो बना चुका हूं। मध्यस्थम, मध्यस्थ और मध्यस्थ अधिकरण किसे कहते हैं? जो व्यक्ति इन दोनों बीच के पक्षकारों के बीच के विवादों को सुनता है उसे मध्यस्थ कहते हैं। और जब वो विवादों के निपटारा कर रहा होता है, जब वो ये काम कर रहा होता है, तब उसी व्यक्ति को जो है मध्यस्थ अधिकरण कहा जाता है। जब वो विवाद का निपटारा करने के लिए जिस व्यक्ति को चुना जाता है वो मध्यस्थ कहलाता है, और जब वो निपटारा कर रहा होता है, जब वो प्रोसेस में होता है, कर रहा होता है, तब उसे मध्यस्थ अधिकरण कहते हैं। तो सुनवाई करने का, सुनवाई लिखित होगी या मौखिक होगी, इसकी जानकारी देने का या इसका निर्णय करने का मध्यस्थ अधिकरण को ही जो है पावर मिली हुई है कि मध्यस्थ अधिकरण ही निर्णय करेगा कि जो साक्ष्य के लिए मौखिक कार्रवाई हो, यानी कि एविडेंस के लिए मौखिक कार्रवाई हो, या दस्तावेजों के रूप में यानी कि लिखित कार्रवाई के रूप में जो है सुनवाई की जाए। सुनवाई किस बारे में? साक्ष्य के बारे में बताया गया कि साक्ष्य के बारे में एविडेंस जो है वो मौखिक रूप से लिए जाए या डॉक्यूमेंट के रूप में, लिखित रूप में लिए जाए। इसकी पावर किसके पास है? मध्यस्थ अधिकरण के पास है। अब आ जाते हैं धारा 25 के अंदर। मध्यस्थ एवं सुलह अधिनियम की धारा 25 में एक पक्षीय कार्रवाई के बारे में बताया गया। एक पक्षीय कार्रवाई के बारे में यानी कि दोनों पार्टीज जो है, दोनों पार्टीज में से एक पार्टीज ने मध्यस्थ के पास गई कि भाई मेरे साथ ये गलत हुआ है या मेरे साथ ये चीटिंग हुई है, तो ऐसी स्थिति में वो जो मध्यस्थ है वो दूसरी पार्टीज को या तो नोटिस देगा, उसे बुलाएगा, उसे सूचना देगा। उसे सूचना मिलने पर भी या उसे सूचना प्राप्त होने पर भी वो मध्यस्थ के पास नहीं आता है या उस कार्रवाई में शामिल नहीं होता है, वो उससे हमेशा दूर ही रहता है। तो ऐसी स्थिति में कुछ समय बाद जो है मध्यस्थ के पास ये पावर आ जाती है कि वो एक ही पक्ष के बारे में, जिस पक्ष, जो पक्ष उसके पास गया है उसी को सुन करके उसी के अनुसार अपने विवेक के अनुसार निर्णय दे सकता है। दूसरा पक्ष अगर लंबे समय तक उसके पास नहीं आता है, उसमें अपना इंटरेस्ट नहीं दिखाता है, तो मध्यस्थ जो है वो एक पक्षी की कार्रवाई कर सकता है। एक पक्षी की कार्रवाई यानी कि एक ही पार्टी को सुन करके वो अपना निर्णय दे सकता है। हम धारा 18 में पढ़े हैं कि प्रस्तुत करने का अवसर, समान अवसर दिया जाएगा और दोनों पार्टीज को सुना जाएगा। लेकिन अगर एक पार्टी आती ही नहीं है तो ऐसी स्थिति में कौन सी धारा, धारा 25 काम करेगी और उसमें एक ही व्यक्ति को सुन करके निर्णय दे दिया जाएगा। अब बात करें धारा 26 के बारे में, विशेषज्ञों की नियुक्ति। मध्यस्थ को ये पावर प्राप्त है, मध्यस्थ को ये पावर है कि अगर उसे ऐसा कोई बिंदु लगता है जहां पर, या ऐसा कोई पॉइंट लगता है, ऐसा कोई टॉपिक लगता है जिसमें उसे विशेषज्ञों की जरूरत है, तो ऐसी स्थिति में वो विशेषज्ञों की नियुक्ति कर सकता है। ये मध्यस्थ को जो है पावर मिली हुई है। और इसी के साथ इतना ही नहीं, इसके साथ एक चीज और होगी कि वो जिन विशेषज्ञों की नियुक्ति करेगा वो विशेषज्ञों को साथ, उस विशेषज्ञों के साथ अगर वो कोई एविडेंस लेने जाते हैं या वो किसी तरह की पूछताछ करते हैं तो दोनों पार्टीज को उस विशेषज्ञों के साथ भी उसी तरह से कोऑपरेट करना होगा जिस प्रकार से वह मध्यस्थ व्यक्ति के साथ कोऑपरेट कर रहे थे। यानी कि उन्हें विशेषज्ञों के साथ भी कोऑपरेट करना होगा, उन्हें अपने विवाद के बारे में बताना होगा। अगर उन्हें कोई किसी प्रकार का कोई साक्ष्य चाहिए तो उसके बारे में भी उन्हें जानकारी देनी होगी और उस साक्ष्य को उनके सामने प्रस्तुत करना होगा। अब बात करें धारा 27 के बारे में। धारा 27 कहती है कि साक्ष्य ग्रहण करने में न्यायालय की सहायता। अगर मध्यस्थ को या दोनों पार्टीज में से किसी को ऐसा लगता है कि उन्हें अपनी बात को मजबूत करने के लिए या मध्यस्थ को ऐसा लगता है कि इस विवाद को अच्छे से समझने के लिए मुझे किसी प्रकार के साक्ष्य की, किसी प्रकार के एविडेंस की जरूरत है, तो ऐसी स्थिति में वो न्यायालय से मदद लेकर के उस एविडेंस को कलेक्ट करने के लिए न्यायालय से मदद भी ले सकता है। अगर मध्यस्थ को खुद को जरूरत है तो मध्यस्थ स्वयं न्यायालय के पास जाएगा, और अगर किसी दोनों पार्टीज में से किसी एक पार्टीज को ऐसा लगता है कि मेरी बात मजबूत करने के लिए मुझे एविडेंस की जरूरत है, तो वो पहले मध्यस्थ के पास जाएगा और मध्यस्थ के अनुमोदन से जो है वो न्यायालय के पास जाएंगे और न्यायालय को एक प्रॉपर एप्लीकेशन लिख करके देंगे, जिस एप्लीकेशन में दोनों पार्टीज का नाम, जो मध्यस्थ व्यक्ति है उसका नाम और जो विवाद हुआ है उस विवाद के बारे में ब्रीफ में बताया गया हो, ऐसी एक एप्लीकेशन देंगे और वो किस प्रकार के साक्ष्य के बारे में, किस प्रकार का साक्ष्य लेना चाहते हैं इसके बारे में भी उस एप्लीकेशन में लिखा हो, ऐसी एप्लीकेशन न्यायालय को देंगे। न्यायालय अपनी इच्छा से जो है उस साक्ष्य के बारे में निर्णय दे सकता है कि उसे इसमें सहायता करनी है या नहीं करनी है। आज का वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके बताएं। अब तक अगर आपने हमारे Adr के वीडियोस देखे तो उसमें एक कॉमन एग्जाम्पल हम चलते आ रहे हैं, एक चाय वाले का एग्जाम्पल, उसका क्या नाम है ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएं। Thank you so much.